Hello good morning to all class fifth A और बी के बच्चे uh, जो हिंदी पढ़ते हैं uh, ये वीडियो हम उन्हीं के लिए भेज रहे हैं। uh, हमारा एक बार फिर रिवीजन शुरू हो रहा है पार्ट तेरह से। रिवीजन तो कई बार हो गया, फिर भी uh, कुछ बच्चे ध्यान नहीं देते हैं व्हाट्सअप वगैरह या यूट्यूब वगैरह पे, तो उनसे भी यही मतलब निवेदन है कि आप इनको अच्छी तरह से ध्यान दीजिए, इनको पढ़िए, इनको याद कीजिए, ठीक है। तो जो आपका T two exam, final exam जो आपका अठारह अक्टूबर से होने जा रहा है, वो आपको स्कूल में ही आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। आप लोगों को व्हाट्सअप या एम एस टीम वगैरह पे एग्ज़ाम नहीं देना है। एग्ज़ाम के लिए आपको स्कूल में ही हाजिर होना है और स्कूल में ही आपसे टी टू फाइनल एग्ज़ाम लिया जाएगा, ठीक है। क्लास फिफ्थ ए और बी के बच्चे ध्यान से देखिए, पार्ट तेरह का हमारा एक बार फिर रिवीजन होता है, भाग तीन, पेज नंबर है हमारा 97 पर, प्रश्न उत्तर। बापूजी सही अर्थों में एक आदर्श शिक्षक थे, कैसे? इसका उत्तर है क्योंकि बापूजी हर चीज को इतने विस्तार से समझाते थे, प्यार से समझाते थे कि सामने वाले के हृदय में उनकी कही हुई बात भली भांति यानी कि अच्छी तरह से समझकर बैठ जाती, उनको समझ में आ जाती थी। मौन व्रत के दौरान बापूजी अपनी बात दूसरों तक कैसे पहुंचाते थे? जब बापूजी हफ्ते में एक दो बार मौन धारण कर लेते थे, मौन धारण माने चुपचाप, मतलब किसी से बातचीत ना करना, तो उस समय अपनी उन तमाम जरूरतों को, अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाने के लिए बापूजी क्या उपाय अपनाते थे? इसका उत्तर है, जब बापूजी को किसी चीज की जरूरत होती या कुछ सूचना देनी पड़ती तो कागज के एक टुकड़े पर लिख कर बताते कि उन्हें किस चीज की आवश्यकता है। अगला प्रश्न है, बापू अपने साथ दो रुमाल क्यों रखते थे? इसका उत्तर है, क्योंकि बापूजी एक रुमाल से मुंह साफ करते थे और दूसरे रुमाल से नाक साफ करते थे। यह है आपका तीसरा सवाल का उत्तर। अब आ जाइए प्रश्न नंबर चार, यहां से देखिए, बापू के अनुसार चिंता को कम करने का क्या उपाय है? बापू ने दुख तकलीफ और इन तमाम चिंताओं से मुक्ति पाने के लिए कौन सा तरीका अपनाया? इसका उत्तर है, बापूजी कहते हैं हमें अपने दुखों को भूलकर, हमारी जितनी भी परेशानियां हैं, दुख तकलीफ है, उन सबको भूलकर दूसरों के दुखों के बारे में सोचना चाहिए। इससे हमारा, हमारी जो चिंता है, हमारी जो दुख तकलीफ है, ठीक है ना, एवं वो तमाम दुख तकलीफ समाप्त हो जाता है। दूसरों के दुखों को देखकर हमें अपने दुख का एहसास नहीं होता है। इसके बाद आता है दूसरा सवाल, नीचे लिखे हुए वाक्यों में कुछ गलतियां हैं, उन्हें आपने पाठ के आधार पर पढ़ते हुए।